बैंक खाताधारकों के लिए एक बार फिर से ज़बरदस्त खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी बैंक खाता खुलवा रखा है तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेगा, चाहे आपका बैंक खाता saving account है या फिर आपका बैंक खाता current account है। हम आपको यहाँ पर तमाम जानकारी देने वाले हैं, किसमें कितना फ़ायदा मिलता है उसके बारे में बताएंगे, किसमें कितना फ़ायदा है, किसमें नुकसान है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। जिन व्यक्तियों ने saving account खुलवाया है वह भी अंत तक जरूर देखें और जिन्होंने current account ओपन कराया है वह भी हमारे साथ अंत तक बने रहे। दोनों में क्या अंतर है उसके बारे में हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं। चाहे आपका बैंक खाता भारतीय स्टेट बैंक में हो, पंजाब नेशनल बैंक में हो या फिर यूनियन बैंक में हो, एचडीएफसी बैंक में हो, किसी भी बैंक में आपने कोई सा भी बैंक खाता ओपन कराया है तो आप बने रहिएगा। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, ज़्यादातर जो खाते खोले जाते हैं वह saving account ओपन कराए जाते हैं। हालांकि जो नौकरी पैसे वाले व्यक्ति हैं उनका current account अधिकतर खोला जाता है। तो इन दोनों में क्या अंतर है और कितना लाभ दिया जाता है उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे और स्टेप बाय स्टेप हम आपको तमाम तमाम जानकारी देने वाले हैं, जिसमें आप जान पाएंगे कि आपको saving account ओपन कराना है या फिर आपको current account ओपन कराना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें जानते हैं कि क्या इसमें फ़ायदे हैं और क्या इनमें नुकसान है। तमाम जानकारी आपको देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि जो आपका saving account है, देखिए saving account और जो आपका current account है वे दोनों ही बैंक खाते होते हैं। हालांकि इन दोनों में जो इस्तेमाल है वह अलग-अलग कार्यों के लिए किया जाता है। saving account आपको समय के साथ पैसे बचाने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है। यानी कि जो आपका saving account है उसमें आप अपने पैसे को बचा सकते हैं और इसमें और भी कई मदद आप ले सकते हैं। यह आमतौर पर एक current account की तुलना में ज़्यादा ब्याज देता है। यानी कि जो saving account है, जो आप पैसा जमा करते हैं उसका ब्याज अधिकतर दोस्तों saving account में ही मिलता है। यानी कि ज़्यादातर जो ब्याज मिलता है saving account में मिलता है। हालांकि जो current account है उसमें इतना ब्याज नहीं मिलता है। ठीक है, वहीं दोस्तों हालांकि saving account में पैसे निकालने और नंबर दोनों पर ही कई नियम निर्धारित किए हुए हैं। यानी कि अगर आप saving account से पैसे निकालते हैं तो उसमें आपको लिमिट देखने को मिलेगी कि आप इतने रुपये से अधिक नहीं निकाल सकते हैं। सपोज that जैसे कि आप पचास हज़ार रुपये निकालना चाहते हैं और आपके बैंक की जो लिमिट है वह चालीस हज़ार रुपये की है, तो आप चालीस हज़ार रुपये ही निकाल सकते हैं। चालीस हज़ार रुपये से अधिक पैसे आप नहीं निकाल पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर कई बड़े नियम इसमें निर्धारित किए गए हैं। और यही नहीं दोस्तों, चार्जेज नए लगाने के, यानी कि आपका जो मिनिमम बैलेंस है अगर वह कम होता है अगर आपका जो मिनिमम बैलेंस निर्धारित किया गया है उससे कम होता है तो आप पर चार्ज भी लगेगा, आपका बैलेंस जो है वह भी कट हो जाएगा। हम saving account की बात कर रहे हैं दोस्तों। अब दोस्तों वहीं अगर हम बात करें current account की, तो current account को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिसमें रोजाना आप कई ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यह या फिर दोस्तों आपका जितना भी आपको पैसा चाहिए होता है, जितनी भी आपको ज़रूरत है उतना पैसा ही आप निकाल सकते हैं। Current account में दोस्तों कोई भी लिमिट निर्धारित नहीं की गई, जितने भी पैसे की आपको आवश्यकता है आप अपने current account से ओपन यानी कि current account से आप पैसा निकाल सकते हैं। वहीं दोस्तों आपको बता दें, current account पर आमतौर पर जो ब्याज का पैसा होता है वह दोस्तों ब्याज का पैसा इस पर नहीं मिलता है। अगर current account पर ब्याज दिया भी जाता है तो दोस्तों वह saving account से बहुत ही कम होता है। ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो saving account है उसमें क्या फ़ायदे हैं उसके बारे में जान लेते हैं। बने रहिएगा, तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। देखिए, अगर आप पैसा बचाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि जो भी पैसा आप जमा करें उसका ब्याज आपको मिलता रहे, तो दोस्तों आपके लिए saving account खोलना बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यानी कि आप saving account ओपन करा सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके जमा किया गया पैसे पर आपको ब्याज मिले। यदि आपको रोज़ाना खर्चे करना या फिर ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं तो आपके लिए current account बेहतर होगा। यानी कि अगर आपका कोई बिजनेस है और आपको दिन में कई बार पैसे निकालने पड़ते हैं और आपके पैसे निकालने की लिमिट कोई नहीं है, यानी कि आप पचास हज़ार रुपये, साठ हज़ार रुपये या फिर सत्तर हज़ार रुपये आप कई बार ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं या फिर आपका इस तरह इस तरह का कारोबार है, तो आपको current account ओपन कराना होगा, क्योंकि इसके लिए एक ही दिन में कई ट्रांजैक्शन हो सकते हैं। आपको बता दें कि सभी बैंकों के नियम और ब्याज current account और saving account के लिए अलग-अलग नियम निर्धारित किए गए हैं। अब दोस्तों बात करते हैं current account की। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे current account में क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं उसके बारे में भी आप यहाँ पर जान लीजिए। Current account current account एक तरह का बैंक खाता ही है जिसमें ज़्यादा व्यवसाय कंपनियों और संस्थानों के लिए उनके दिन प्रतिदिन के फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए डिज़ाइन किया गया है। Current account में ब्याज नहीं मिलता है, यानी आप उस current account पर पैसे नहीं कमा सकते हैं जो आपका saving account ब्याज देता है। वह दोस्तों आपका current account ब्याज नहीं देता है और इसमें कोई लिमिट भी निर्धारित नहीं की गई, जिसमें जैसे कि हमने आपको बताया है कि current account में कोई भी लिमिट निर्धारित नहीं की गई नहीं की गई है। आप जितना पैसा चाहें आप उतना पैसा निकाल सकते हैं। साथ ही current account में चेक बुक डेबिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग जैसी सर्विस मिलती है। Current account में आप ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप नौकरी पेशा वाले व्यक्ति हैं, आप नौकरी कर रहे हैं और आपने current account ओपन कराया है तो आप इसमें दोस्तों अपने बैंक के अनुसार ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी ले सकते हैं। जितनी आपकी सैलरी होगी उसी बेस पर आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी मिल जाती है। जबकि saving account ऐसा अकाउंट है जिसमें ग्राहकों को पैसे बचाने और ब्याज कमाने का मौका देता है। तो यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पैसा जमा होता है बैंक में उसका ब्याज आपको मिले तो आपके लिए saving account अच्छा ऑप्शन है। और आप चाहते हैं कि आपको दोस्तों दिन में कई बार आपको ट्रांजैक्शन करना चाहता है या फिर आपके पैसे निकालने की कोई लिमिट नहीं है तो आपके लिए फिर current account अच्छा ऑप्शन है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप कोई भी सवाल करना चाहते हैं तो आप सवाल करिएगा, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। आपसे हमारा यही निवेदन रहता है कि जो भी आपका सवाल होता है, जिस भी टॉपिक पर आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, जिस भी तरह की आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में जाकर उस को लिख दीजिएगा। आपकी जो भी प्रश्न होंगे, जो भी क्वेश्चन आपके होंगे, उसके सवालों के जवाब दिए जाएंगे और साथ साथ आपको जो भी जानकारी प्राप्त करना चाहेंगे उसकी भी जानकारी आपको सही समय पर मिलती रहेगी। इस चैनल के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाएगा। जो भी जानकारी दी जाएगी वह सही और सटीक सही समय पर आपको जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी। चाहे राज्य सरकार द्वारा आपको आपके लिए जानकारी दी जाती है या फिर दोस्तों केंद्र सरकार की तरफ से रिलीज की जाती है, तमाम जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से सही समय पर सटीक जानकारी आपको प्रोवाइड कराई जाती है। तो आपसे हमारा यही निवेदन रहता है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और बेल आइकन को ऑल पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यानी कि चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।